नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल रह्मतराज मतहवटिक्स में दोस्तों ठीक सुबे के साथ बज रहे हैं और आप सभी को पता है कि साथ बजे अपना हिंदी का टेस्ट रहता है जिसमें टोक मौस्क 30 क्यूसन में लेके आता हूँ आपके लिए बीएश टी सी की तैयारी को और ज्यादा मजबूत करने के लिए तो दोस्तों जल्दी से मेरे साथ जुड़ जाएए ठीक सुबे के साथ बज चुके हैं और यह अपना टेस्ट अब सुरू होने वाला है दोस्तों जल्दी से इस टेस्ट का हिस्सा बनने के लिए जुड़ जाएए जितने लोग लाइव आ चुके हैं एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आवाज और वीडियो एकदम सही चल रहा है क्या फिर इस बैतरी इंटेस्ट की दोस्तों सुरुआत करते हैं जी हाँ दोस्तों टॉप माश 30 क्योशन लेके आ चुका हूँ चली तो दोस्तों आज का पहला क्योशन आप देख रहे हैं किस करमाक में सबी प्रियाईवाची सही है ओप्शन आपके हैं देनू, गर, महीशी, मंदिर, बारी, गर, रुदिर, रक्त, लहू, हानी, गाटा, लाब दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि किस करमाक में सबी प्रियाईवाची जो है एकदम सही है किस विकल्प में सबी प्रियाईवाची सही है यह आप लोगों को कमेंट करके बताना है मेरे प्यारे सात्यों पहले क्योशन का राइट आंसर क्या होगा जे हाँ, चल दिस से कमेंट कर दीजे दोस्तों, बिलकुल तीसरा ओप्षन करेक्ट आंसर हो जाएगा, रुदिर, रक्त, लहू यह सारे रक्त के ही प्रियाईवाची सब्ध है थर्ड ओप्षन पहले में जिन सात्यों ने बताया है, बिलकुल करेक्ट आंसर है चले दोस्तों, नेक्ट अगला क्यों संदी केगा चचुंदर के सिर में चमेली का तेल इस लोकोक्ती का शही अर्थ क्या होगा आयोगे व्यक्ति द्वारा इस्तरी वस्तू का उप्योग संद्री परशाधन को बड़ावा देना, किसी चीज का गलत इस्तमाल करना या इन में से कोई ने दूसरे क्योशन का राइट आंसर आपको कमेंट करना है सात्यों क्योशन नमबर दू आपके सामने अवेलिबल है जितने लोग जुड़ चुके हैं एक बार लाइक शेर करो ताकि सबी लोग आजाई चेनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो किस करमांक में खिड़की का प्रयाइवाची नहीं है कौन से में खिड़की का प्रयाइवाची नहीं है प्यारे सात्यों ये बताना है आपको जल्दी से कमेंट करेंगे मेरे दोस्तों लाइक और शेर कर दीजे हर रोज सुबह साथ बजए आपके लिए कलास लेके आते हैं बिल्कुल थर्ड क्यूशन का राइट आंसर चोता ओप्शन देगा दुवार जो है दोस्तों खिड़की का प्रियाईवाचे नहीं है जिन साथ योने फौर्थ ओप्शन बता है बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों अगला क्यूशन देखेगा किस क्रम में परिशन वाचक सर्वनाम नहीं है कौन केसे तुम क्या बताए दोस्तों क्यूशन नंबर चार में आपको ये बताना है कि किस क्रम में परिशन वाचक सर्वनाम नहीं है दोस्तों चार ओप्षन आपके सामने हैं कौन कैसे तुम यह क्या बताए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तुम तुम जो है दोस्तों वह है आपका पुरुष स्वाचक सर्व नाम है थर्ड ओप्षन आपका कर्रेक्ट आंसर दोस्तों तीसरा उप्षन बिल्कुल सही है, क्युस्स्टा नम.5 देखीगा अवला मुहावरे का शई अर्थ क्या होगा, प्रतेक्ष को परमान की क्या होँ शकता, जादू का खेल, नी संधे बात या यधार्थ बात, क्युस्सा नम.5 का राइट आंसर बताना है दोस्तों, लगाई जाती है पांच में क्यूशन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा तीसरा उप्षन हतेली का आमला मतलब नी संदे बात थर्ड उप्षन जिन सात्यों ने पांच में बताया है बिलकुल करेक्ट बहुत ही बड़ी अतियारी है दोस्तों आपकी आगे बढ़ता हूँ च्छटे क्यूशन की तरफ च्छटा क्यूशन है किस क्रम में वरत मुकी श्वर नहीं है दोस्तों च्छटा क्यूशन थोड़ा इंपोर्टन जादा है किस क्रम में वरत मुकी श्वर नहीं है दोस्तों आ, उ, ओ, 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 बताये दोस्तों च्छटे क्यूशन का राइट आं आंसर क्या होगा चलिए छटे क्यूशन का राइट आंसर पहला ओप्शन देगा दोस्तों आज जो है वरत्म की शोर नहीं है फर्स्ट ओप्शन वताने वाले बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों अगला देखिए साथवाई क्यूशन एक नागिन अरुपंक लगाई लोकोक्ति का शही अर्थ क्या है ओप्शन है नागिन के पंक लग जाना दूसरा है एक दोस के सादद दूसरे दोस का जुड जाना तीसरा है अत्यतिक यहर चड़ना चोता है इन में से कोई नहीं साथमें क्योषन का right answer आपको comment करना है एक नागीन अरुपंक लगई لوकोक्तिका शही अर्थ क्या है जल्दी से comment करेंगे दोस्तों क्योषन नमबर 7 का बिल्कुल सही प्याधरे साथियों बिल्कुल सही answer दे रहे हैं काफी लोग बहुत बड़ी हैं दोस्तों साथ में का राइट अंजर दूसरा उप्षन देगा एक दोस्त के साथ दूसरे दोस्त का जुड़ जाना एक नागिन अरुपंक लगाई का अर्थ हो जाएगा सेकेंड उप्षन जिन साथियों ने बताया है बिल्कुल सही है दोस्तों आगे देखें मेरे पहरे साथियों सकर्मक क्रिया के लिए सई कर्मांक बताईए आट और क्योशन आपके सामने है किस कर्मांक में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है उप्षन देखिएगा पानी में रसी एंटती है बालक शाम को खेलते हैं 34 रा उप्शन है नोकर रसी एंट रहे बच्चा पार्क में दोड रहे सकर्मक किरिया किसमे है ये बताना है आपको मैंने 4 उप्शन बताए है क्योस्टा नंबर 8 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों जल्दी से कमेंट कर दीजी क्योस्टा नंबर 8 ये लीजे दो उप्शन उप्शन उपर है पानी में रसी एंट थी है बालक साम को खेलते हैं नोकर रसी एंट रहे या बच्चा पार्क में दोड रहा है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जेगा दोस्तों तीसरा उप्शन नोकर रसी एंट रहे थर्ड उप्शन आपका राइट आंसर रहेगा आपके कितने से होते हैं ये लाश्ट में आपको बताना है इसलिए ध्यान रखें निम नलिकित में से कौन सा सब्द शुद है उन्नती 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 या उन्नती चार प्रकास से उन्नती लिकावा है सही कौन सा है ये आपको सेलेक्ट करना है दोस्तों question no.9 का right answer अब आप comment कर सकते हैं comment box में चलिए जल्दी से बतेए 9 question का right answer क्या हो जाएगा बिलकुल 9 question का right answer fourth option काफी बता रहे हैं बिलकुल सही है उन्नति जो ये वाला उन्नति है बिल्कुल सुध है तो ये चोता ओप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योशन नमबर नो का दस्वा क्योशन देखेगा प्यारे सातियों किस करमांक का वाक्य सुध है वह प्राते काल गूमने जाता है वहाँ फूलों की परदर्शनी बुलाई जाने वाली है अक्षे की पतनी विद्वान है या सत्रू मेदान से दूड़ खड़ा वा इसमें ये डूढ़ना है कि किस करमांक का वाक्य बिल्कुल सुध है दोस्तों दस्वें का राइट आंसर बताईए लाइक और शेर करते रहना है दोस्तों लाइक शेर में कमी नहीं आनी चाहिए मेरे प्यारे सात्यों दस्वें का राइट आंसर हो जएगा पहला उप्षन वह प्राते काल गोमने जाता है ये वाक्य बिल्कुल सुध है फर्स्ट उप्षन जिन सात्यों ने बता है बिल्कुल करेक्ट आंसर अगला देखेगा किस करम में विराम चिन का सही प्रियोग नहीं हुआ है उप्षन है जब मेरा मित्र आया में सो रहा था अध्यक्ष महोदे हमारी बात सुनिए क्या कोई तारे गिन सकता है मर्द्य पांच सरिर और आत्मा का नाश करता है किस करम में विराम चिन का सही प्रियोग नहीं हुआ है दोस्तों ये बताना है इग्यार में का राइट आंसर क्या रहेगा चलिए जी बताएं दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा जी हाँ ग्यार में का राइट आंसर हो जाएगा दूसरा ओप्शन अध्यक्ष मोदी अमारी बात सुनिए याँ पर देखिए ये आपका सही प्रियोग नहीं हुआ है सेकंड ओप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा अगला देखिए कौन सा करम ठीक नहीं है यानि अशुद शब्द है विनाष विदेश विपक्ष विज्ञान अवनती अवतरण अवगुण अवग्या परादीन पराजिय पराभव पराकरम निर्जन नियम निर्दूस निष्चल कौन सा करम ठीक नहीं है बारवे क्यूशन का राइट आंसर बताएंगे दोस्तों क्यूशन नंबर बारा आपके सामने अवेलेबल है मेरी प्यारे सात्यों राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा हर रोज सुबह सात बजी कलास होती है आपकी BSTC की तेयरी को मजबूत करने के लिए जी हाँ बारवे का राइट आंसर है गा चोत्ता ओप्षन जो दोस्त बता रहे हैं बारवे में विल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों ये करम आपका ठीक नहीं है अगला क्युस्ण देखे दोस्तों अच्चिर और अजिर का सई अर्थ बेद कौन सा होगा अच्चिर और अजिर का सई अर्थ बेद डूढ़ना है पुराना और नया चिरकाल और गर नवीन और आंगन घर और सिग्रत तेरवे का राइट आंसर बताई दोस्तों क्युस्ण नंबर 13 अब आपके सामने अवेलबल है दोस्तों चलिए तेरवे का राइट आंसर क्या होजेगा यह आपको कमेंट करना है बताई दोस्तों क्युस्ण नंबर 13 का राइट आंसर चलिए जी 13 का रायेट आंसर हो जएगा तीसरा ओप्षन अचीर का मतलब नवीन और अजीर का मतलब आंगन तरड ओप्षन जिन सात्योंने बताया है बिलकुल करेक्ट आंसर है Q4 नमबर 13 का रायेट आंसर तीसरा ओप्षन रहेगा दूस्तों आगे बढ़ता हूँ अगले क्युशन की तरफ, किस करमांक में गुण वाचक तदित परतिये नहीं है, सात्विक, भासिक, दयालू, लालिति, गुण वाचक तदित परतिये का प्रियोग किस करमांक में नहीं हुआ है, क्योसा नंबर 14 में आपसे पुछा गया है, राइट आ बढ़िया दोस्तों, बढ़िया, राइट आंसर हैगा लालितिये दोस्तों, फौर्थ उप्शन जो साती बता रहे हैं, मेरे साती फौर्थ उप्शन जिसने भी बता है, बिलकुल करेक्ट आंसर दे दिया है दोस्तों, चले आगे, अगला देखेगा दोस्तों, तत्सम तद प्रपाई दे रहे हैं किश्करम में तत्सम रूप नहीं है यह बताना है इन चार में से तीन तत्सम एक नहीं है वह कौन सा नहीं है उसको सेलेक्ट करके बता दीजीए दोस्तों लाइक और शेर करते रहना है मेरे पहरे साथियों पंद्रवें का जो राइट आंसर है वह पुष्टक दे दीजे किसे ने उसे धमकाया वह बवत समस्दार है दाल में कुछ काला है किस क्रम में ऐ निश्चे वाचक शार्वनामिक विशेशन नहीं है दोस्तों अब आपको ये बताना है कि उससे नमबर सोडा में जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों लाइक और शेर कर करना है चैनल पर पहली बार पता रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों उमीद करता हूँ आज सबने एडमिट कार देख लिए होंगे अभी तक भी साइट नहीं चल रही तो आप और प्रियास करते रहें दोस्तों आप अपना एडमिट कार जल्दी देख लें क्योशन नंबर सोडा का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों चलिए सोड में का राइट आंसर तीसर ओप्शन देगा वह बहुत समझदार है थर्ड ओप्शन आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा सत्रवा क्योशन देखे किस सब्द यूगम में सई अर्थ बेद नहीं है अवलंब अविलंब सारा और बिनारो के आसन आसन नीकट और बेटने का इस्तल अली अली सखी और बमरा अतल अतुल गेरा और बड़ा काफी बते दोस्तों सत्रवे में किस सब्द युग्म में सई अर्थ बेद नहीं है कौन सा विकल्प है दोस्तों ये बताना है किस सा नंबर 17 के अंतर गत दोस्तों जल्दी से कमेंट कर दीजे हर रोज सुबे 7 बजे ये हिंदी का टेस्ट आपके लिए लेके आते हैं दोस्तों चलिए जी 17 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपके ओप्शन नंबर 3 ये आपका सही अर्थ बेद नहीं है थर्ड ओप्शन जिनस आत्तियों ने 17 में बताया है बिलकुल करेक्ट आंसर है दोस्तों अगले चलिए 18 क्योशन पर किस क्रम में पस्ट सुवर है चार ओप्शन आपके सामने दोस्तों 18 का आपको राइट आंसर कमेंट करना है क्योशन नंबर 18 का राइट आंसर चलिए जी जल्दी से बताएंगे दोस्तों 18 का राइट आंसर क्या रहेगा क्योशन नंबर 18 का राइट आंसर सेकंड ओप्शन रहेगा दोस्तों उ जो है वह पस्ट सुवर है क्या है पस्ट सुवर दूसरा ओप्शन आपका करेक्ट आंसर हर रहेगा अगला देखे 19 वाक्योसन व्यांजन संदी का उधारण किस करम में है आपको ये देखना है कि व्यांजन संदी का उधारण इन 4 में से किस करम में है सू प्लस उकती बराबर सुकती हित प्लस इच्छा बराबर हिते चा सुब प्लस इच्छा बराबर सुबे चा या सम प्लस गठन बराबर संगठन इन चार में से व्यनजन संदी का उधरन कौन सा है दोस्तों ये बताना है आपको चार ओप्षन आपको दिखाई दे रहे हैं जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों चलिए बहुत ही बड़िया दोस्तों अच्छे तयारी है इसको continue रखना है दोस्तों चार दिन अब आपके पास सेस बच रहे हैं ओप्षन आपका कौन सा हो जाएगा ओप्षन चोथा करेक्ट आणसर हो जाएगा सम प्लस गठन संगठन ये वेंजन सद्धी का एक्जामपल है दोस्तों अगला देखना किश करम में विलोम उचित नहीं है किश करम में विलोम उचित नहीं है निंदे इस्तुते पवित पतिवर्ता कुलटा परितोष, शंतोष, नत, उनत बीश में का राइट आंसर बतेगे दोस्तों कि किश करम में विलोम उचित नहीं है यानि विलोम शब्द शही नहीं है जल्दी से बतेगे बीश में का राइट आंसर क्या हो जाएगा चलिए Question number 20 का right answer परितो संतोस होगा Third option आपका correct answer हो जाएगा Question number 20 में बात समझ में आगे ना अगला क्यों संदेई केगा 21 किस करम में अयादी संदी का उधारण है अयादी संदी का उधारण इनमें से कौन सा है Option देखे देवी प्लस अरपन देवी अरपन दोस्तों इनमें से अयादी संदी का उधारण कौन सा है अब आपको ये कमेंट करना है दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इनमें से 21 क्योंसन में अयादी संदी का उधारण कौन सा होगा जल्दी से right answer बताएंगे दोस्तों Question number 21 आपके सामने अवेलबल है दोस्तों Right answer होजेगा तीसरा option दे प्लस इनी दाई नी काफी लोगों ने बिलकुल करेक्ट बताए है तीसरा option 21 में Right answer होगा दोस्तों बहती बड़िया तैयारी अगला क्योंसन देगे चकर पाणी सब्द में कौन सा समास है 22 क्योंसन देखेंगे दोस्तों चकर पाणी में कौन सा समास है बहुबरी समास दवंद्व समास करमदारिय समास मेरे प्यारी साथियों बताए कि चकर पाणी में कौन सा समास है जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों 22 का Right answer चली क्योस्टन नंबर 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बिलकुल बहु बरी समास होगा दोस्तों चक्र पाणी में बहु बरी समास है तीसरा अर्थ निकलेगा फर्स्ट ओप्शन जिन सात्यों ने बताया है बिलकुल बढ़िया तैयारी दोस्तों अगला क्योस्टन द दोस्तों आपको Q23 आपके सामने available है आप सभी को right answer comment करना है दोस्तों like share कम है like share करते रहें दोस्तों आप सभी चैनल पे पहली बार पदा रहें तो subscribe जरूर कर लें दोस्तों तत्सम सब्द आपकर कौन सा है सुत्र तत्सम सब्द है आपका fourth option correct answer रहेगा question number 23 का अगला देखें चोईसवां किस करम में करण तत्पुरुस हमास नहीं है नहीं है पूचाए दोस्तों किस में करण तत्पुरुस नहीं है इश्वर परदत ग्रहागत हस्त लिकित भूक मरा करण से हाँ जी हाँ दोस्तों करण तत्पुरुस नहीं है यह बताना है चलिए चोईस में का right answer बते दोस्तों किस सा नंबर चोईस आपके सामने परदर से थे मेरे पहरे साथियों बिल्कुल सही बता रहे है दोस्तों यहाँ पर करण तत्पुरुस का उदारन ग्रहागत नहीं है ग्रह को आगत यह अलग हो जाएगा शेकंड आपका उप्शन करेक्ट आंसर एगा बाकि इस वर दुआरा परदर्थ हर्स हस्त से लिखेत हाथ से लिखावा भूक मरा भूक से मरा तो यहाँ पर दोस्तों सेकंड उप्शन आपका करेक्ट आंसर बनेगा 25 वर क्युषन है यादरी छिक सब्द में कौन सा परते है एक एक छिक या के 25 वर में आप सबी का राइट आंसर आना चाहिए दोस्तों यादरी छिक में कौन से परते का प्रियोग हुआ है दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताएंगे क्युषन नमबर 25 जी हाँ दोस्तों बहुत ही बड़ी है काफी राइट आंसर आने लगे हैं दोस्तों यादरी छिक में कौन सा परते होगा ये क्युषन आपके सामने है राइट आंसर हैगा काफी दोस्तों ने बता दिया इक कौन सा परते है इक परते है क्युषन नमबर 26 देखे दोस्तों 26 वा क्युषन आचुका है कि किस क्रम में संदी का सही प्रियोग नहीं हुआ है सब्द प्लस इतर सब्देतर अनू प्लस दित अनुदित रजनी प्लस इस रजनीस एहम प्लस कार एहकार किस क्रम में संदी का सही प्रियोग नहीं हुआ है 26 वे में आपको ये कमेंट करके बताना है दोस्तों चलिए जल्दी से बताएंगे दोस्तों 26 वे का राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे सातियों 26 वे का राइट आंसर दूसरा option एगा अनू पलस दित अनू दित ये गलत है इसलिए दूसरा option आपका correct answer हो जाएगा question number 26 का ठीक है 27 वां क्यों संदेगे दोस्तों 27 वां क्यों संदेगे दोस्तों 27 वां के सामने है किस क्रमांक का सब्द तत्सम है इन में से तत्सम सब्द कौन सा है दोस्तों ये चांटना है भाप, शकर, लक्ष, शींग बताए दोस्तों कौन सा आपका तत्सम सब्द है चार option आपके सामने available है दोस्तों 27 वें का right answer जल्दी से अब आपको comment कर देना है comment box में चलिए मेरे प्यारे मित्रों 27 वें का right answer क्या हो जाएगा क्यों सा नमबर 27 का right answer एगा थर्ड ओप्षन ठीक है लक्ष याँ पर दोस्तों तत्सम सब्द है तीसरा ओप्षन जिन सात्यों ने बताए 27 वें बिलकुल correct है मेरे प्यारे सात्यों अगला 28 वें देखना किस करमांक में विलोम शब्द नहीं है शुएजन, दूरजन, सरजन, सहार, संक्षेप, विश्तार, चितकार या शितकार दोस्तों किस करम में विलोम शब्द नहीं है ये बताना है आपको question number 28 के अंतरगत चलिए जी जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों 28 में का right answer क्या होगा प्यारे सात्यों 28 में का right answer होजएगा स्वेजन, दूरजन, ये विलोम सब्द नहीं, सजजन, दूरजन होता है फॉर्स्ट ओप्शन जिन सात्यों ने बताई है 28 में बिलकुल correct answer हैगा गुंतिस नंबर क्यों से नहीं, बरबर सब्द का सही विलोम क्या होगा बरबर सब्द का सही विलोम सब्द क्या होगा सब ये बुरा दुष्ट या अत्याचारी दोस्तों गुंतिस का right answer बताना है बरबर सब्द का सही विलोम सब्द क्या होगा बरबर सब्द का विलोम सब्द दोस्तों कमेंट करेंगे आप सभी मेरे प्यारे सात्यों 29 का राइट आंसर चलिए जी बहुत बड़िया दोस्तों सब्द ये इसका राइट आंसर होजेगा बरबर का सब्द विलोम सब्द होजेगा फर्स्ट ओप्शन जिन सातियों ने बताये बिल्कुल करेक्ट आंसर है आज की कलास का अंतिम परसंद देखीगा दोस्तों गन सब्द के लिए सही करमांक बताईए बादल हतोडा, सरीर जल, गड़ा, मन, बादल जल गन के प्रियाईवाची कौन से हैं, ये पुछा गया आपसे गन सब्द के लिए सही करमांक बताना है दोस्तों चलिए, मेरे प्यारे सातियों, तीस में का राइट आंसर क्या होगा फर्स्ट ओप्शन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों फार्स्ट ओप्सन जिन सातियों ने बताया है बिलकुल करेक्ट आंसर है मेरे पियरे सातियों ये थे आज के दोस्तों हिंदी के कुल 30 क्वेशन 30 में से आपके कितने सहीवे आप मुझे अभी comment box में comment करके बताएंगी दोस्तों 10 बजे सिक्षन अभी रुची का टेस्ट है जिसमें 50 important person लेके आऊंगा तो उस टेस्ट को miss मत करना 3 बचे मेगा टेस्ट है जीके का और रात को 9 बजे reasoning का टेस्ट होता है दोस्तों चलिए बहुत बढ़िया very good दोस्तों तो ये थे दोस्तों आज के 30 क्यूशन मिलते हैं नेक्स 10 बजे वाले सेशन में तब तक के लिए सबी सात्यों को जे हिन जे भारत थेंक्यो